आप सबका सवाल होता है कि C D S की जो G S है उसके अंदर best books कौन सी है। स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री के साथ। तो हिस्ट्री के लिए एंशिएंट और मिडेवल इंडिया के लिए आप तमिलनाडु बोर्ड की N C E R Ts को यूज़ करो और मॉडर्न के लिए स्पेक्ट्रम। इसके साथ जो सारे G S में लागू होता है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है। कम से कम लास्ट थ्री इयर्स की P Y Qs को पक्का निपटाना है जो G S के सेक्शन है, और सिमिलरली फ्रॉम हिस्ट्री। ज्योग्राफी के लिए सिक्स टू टेंथ की N C E R Ts आपका बेस बनाने के लिए अच्छा है और इलेवन ट्वेल्थ की N C E R Ts जो है उसमें समराइज्ड वर्जन है और आगे की ज्योग्राफी जहाँ से मैक्सिमम C D S के क्वेश्चंस आते हैं। तो ज्योग्राफी के लिए eleven twelfth plus P Y Qs. When it comes to economics, Tamil Nadu board की इकोनॉमिक्स की बुक को देख सकते हो आप, क्योंकि वो एम सी क्यू फॉर्मेट में आपको बहुत हेल्प करेगी। और उसके साथ मृणाल सर के यूट्यूब पर लेक्चर्स हैं दो हज़ार चौदह पंद्रह के, जो काफ़ी अच्छी इकोनॉमिक की थ्योरी समझाती है, उसको आप देख सकते हो। जब हम पॉलिटी की बात करते हैं तो बेस्ट बुक is Laxmikant. आप इलेवेंथ की N C E R T को देख सकते हो, बट उससे सिर्फ बेसिक समझ में आएंगे। बेस्ट is आप लक्ष्मीकांत करो। लक्ष्मीकांत के एंड के अंदर काफ़ी सारे सवाल हैं जो आपको बहुत अच्छी हेल्प करेंगे C D S के पेपर के लिए। Next is current affair. Current affair अभी जैसे एग्जाम हमारा अप्रैल में है, तो सितंबर से लेकर अप्रैल तक के करंट अफेयर करो। बहुत सारी सोर्सेज हैं उसके लिए, चाहे आप विजन का देख लो, चाहे आप दृष्टि का देख लो। आप तो Shaurya और Vivek Defence Academy पे हम उसके प्रॉपर वीडियोस लेकर आ रहे हैं, उस कंटेंट को आप देख सकते हो। So newspaper reading any any of the P D Fs will help you out, वो आप कर लीजिए। और न्यूज़पेपर जो मैं रिकमेंड करूँगा वो है आपका इंडियन एक्सप्रेस। तो अब हमारा बचा साइंस का जो बहुत ही मेजर सेक्शन है, जहाँ से करीबन तीस से पैंतीस सवाल आते हैं, उसके लिए सिक्स टू टेंथ की N C E R Ts are must. और अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेंगे तो काफ़ी हद तक आपका एरिया सॉर्टेड हो जाएगा। तो and science is very important.